नमस्कार दोस्तों, Pooja design and stitching channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम sleeve design बनाएंगे लॉन्ग स्लीव पर। ये देखिए फुल Cutting & Stitching इस वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। तो पोटली button के साथ ये डिज़ाइन बनाने वाले हैं, बहुत सुंदर सा ये डिज़ाइन बनेगा हमारा। तो ये देखिए इस तरीके से लाइनिंग और मेन फैब्रिक की हमने यहाँ पर Cutting कर ली है। अब ये देखिए हमें डेढ़ इंच की डिज़ाइन बनानी है। तो डेढ़ इंच की पट्टी हम स्लीव पर से कट करेंगे। तो उसके लिए देखिए डबल फोल्ड है हमारा स्लीव, तो हाफ इंच में दो पॉइंट ऊपर हमें निशान लगाना है इस तरीके से देखिए, और एक सीधी लाइन हम यहाँ पर बना देंगे। जब इसको ओपन करेंगे तो जो पट्टी हमारी निकलेगी वो डेढ़ इंच की यहाँ पर निकलेगी, पॉइंट सेवन फाइव हमारा यहाँ पर ये मेजरमेंट है। तो इस तरीके से इसको सेंटर से देखिए कट कर लेंगे और लाइनिंग को हमें कट करना है देखिए इस तरीके से। इस ब्लाउज की फुल Cutting और Stitching भी हमने आपके साथ शेयर की है। अगर अगर आपको सीखना है तो आप चैनल पर जाकर उसको सीख सकते हैं। देखिए इस तरीके से स्लीव के ऊपर इसको रखेंगे। स्लीव का जो मेन फैब्रिक है उसका सीधा भाग ऊपर की साइड रखना है और फिर लाइनिंग को इस तरीके से रखते हुए थोड़ा सा मार्जिन लेते हुए सिलाई यहाँ पर हम लगा लेंगे। अब हम इसको इस तरीके से पलटेंगे और नाखून से प्रेस करके और एक ही देखिए सिलाई लगाएंगे हम इसके ऊपर, लाइनिंग के ऊपर। आपको मेन फैब्रिक पर सिलाई नहीं लगानी, इस बात का ध्यान रखना है। और ये देखिए अब इसको अंदर की साइड इस तरीके से पलटेंगे। इस पर किनारे वाली सिलाई हम यहाँ पर अभी नहीं लगाएंगे, डोरी पाइपिंग अटैच करेंगे, इसलिए हम बाद में सिलाई लगाएंगे। और सिलाई हो जाएंगी तो वो भद्दी लगेंगी देखने में, इसलिए इस तरीके से अगर आपको कहीं पट्टी वगैरह ज्वाइंट करनी हो तो आप पट्टी के साथ ही वो सिलाई लगाएं, इससे फिनिशिंग अच्छी आती है। ये देखिए इसको भी सेम उसी प्रोसेस से हम पलट लेंगे। और ये मैंने देखिए डोरी पाइपिंग बना के रेडी की हुई है, ब्लाउज में लगाई थी तो हमने यहाँ पर भी डोरी पाइपिंग का यूज किया है। तो देखिए और किनारे से सिलाई लगाते हुए डोरी पाइपिंग को अटैच कर लेंगे। तो देखिए हमारी पाइपिंग बहुत अच्छे से बिल्कुल फिनिशिंग के साथ अटैच हो गई है।
और दूसरे पार्ट में भी सेम इसी तरीके से हमें पाइपिंग को अटैच कर लेना है और चारों तरफ सिलाई लगा के एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर देंगे। तो देखिए मैंने दोनों पार्ट्स जो स्लीव के उसमें एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर दिया। इस तरीके से देखिए ढाई ढाई इंच के मैंने लंबाई चौड़ाई में स्क्वायर पीस लिए हैं मेन फैब्रिक के, और उनको इस तरीके से ट्रायंगल में फोल्ड करके और सिलाई लगा लेंगे। तो मैंने आठ पीस ऐसे तैयार किए हैं। ये देखिए थोड़ा सा ऊपर से कट कर देंगे फिनिशिंग के साथ। ये देखिए जो बराबर रहेगा हमारा फैब्रिक। इसी तरीके से आठ ट्रायंगल हमें यहाँ पर बना लेने। आपके यहाँ पर छः भी लगा सकते हैं, आप आठ भी लगा सकते हैं, जितनी स्लीव की लंबाई है उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पर लगा सकते हैं। एक मैंने पेपर यहाँ पर लिया है, उसमें सेंटर में लाइन ड्रॉ की है। और अभी देखिए पहले हम ट्रायंगल्स को पेपर पर इस तरीके से अटैच करेंगे और दूसरा रखेंगे उसको दूसरे के कॉर्नर पर थोड़ा सा ऊपर उसके ऊपर रखते हुए इसी तरीके से चार एक साइड और चार एक साइड हम यहाँ पर अटैच कर लेंगे। और अभी देखिए दूसरी साइड नोक से नोक को मिलाएं। ये देखिए एक ट्रायंगल की नोक दूसरी ट्रायंगल की नोक से अच्छे से मैच होनी चाहिए, आगे पीछे ना हो। इस तरीके से देखिए मैच करते हुए इधर भी हम चारों को अटैच कर लेंगे। तो ये देखिए चारों इधर भी हमने यहाँ पर अटैच कर लिए। तो इस तरीके से देखिए कितने अच्छे से अटैच हो गई है पूरी पट्टी हमारी यहाँ पर। ये देखिए अब हमारा जो डेढ़ इंच की पट्टी थी हमें डेढ़ इंच ही कवर करना है। तो देखिए इस तरीके से निशान लगाएंगे और दूसरी ट्रायंगल पर भी इस तरीके से निशान लगाएंगे। इसमें आप दोनों साइड एक एक पॉइंट को बढ़ाकर लें, क्योंकि हमने स्लीव में पाइपिंग जहाँ पर लगाई है वहाँ भी थोड़ा सा कपड़ा हमारा अंदर की साइड फोल्ड हो गया है, तो उसको भी यहाँ पर कवर करना है। तो अगर इस तरीके से निशान लगाएंगे स्केल से देखिए सीधी लाइन ड्रॉ करेंगे तो उसी लाइन पर आपको जो पाइपिंग हमने लगाई है उस सिलाई को उस लाइन पर जब हम सिलेंगे, स्लीव को जब ज्वाइंट करेंगे तो हमारा जो बीच का जो फैब्रिक कट हुआ था वो बिल्कुल बराबर रहेगा, कहीं से भी कम ज़्यादा नहीं होगा, बिल्कुल परफेक्ट यहाँ पर फिटिंग आएगी। तो देखिए इस तरीके से रखेंगे हम sleeve को, और जो भी एक्स्ट्रा है उसको अंदर के साइड से कट कर देंगे। तो थोड़े से अगर आप एक्स्ट्रा लेंगे तो उस तरीके से सही रहेगा। अगर डायरेक्ट आप बिना अंदाज इसको इस तरीके से अटैच करते हैं तो आपका ये जो सेंटर में जो डिजाइन है वो थोड़ी जैसे कम भी रह सकती है, ज़्यादा भी रह सकती है। अगर आप इस तरीके से मेजर करके लगाएंगे बिल्कुल बराबर तो ब्लाउज की फिटिंग भी अच्छी आएगी, सिलाई भी अच्छे से बैठेगी। तो देखिए इसको एक को हम यहाँ पर उठाएंगे और पाइपिंग पर सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए जो हमने पेन से लाइन बनाई थी उस लाइन के ऊपर हमारी डोरियाँ आनी चाहिए। इससे आपको आइडिया लग जाएगा कि और बिल्कुल सीधी लाइन जब बनी रहेगी तो उसके ऊपर सिलाई करना भी बहुत आसान हो जाता है। तो इस तरीके से छोटी-छोटी ट्रिक्स आपको मेरे वीडियोस में मिलती रहेगी। वीडियो अच्छा लगे तो Please Like और शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe आप ज़रूर कर लें। तो देखिए दूसरी साइड भी हम इसी तरीके से इसको भी हम यहाँ पर अटैच कर लेंगे। ये डिज़ाइन बहुत सिंपल है पर बहुत ज़्यादा चलता है, हमेशा चलने वाला डिज़ाइन है और हमेशा ट्रेंडिंग में रहता है। और इस पर आप शॉर्ट स्लीव भी बना सकते हैं, लॉन्ग स्लीव भी, दोनों में ये डिज़ाइन बहुत सुंदर लगता है। ये देखिए अब हम यहाँ पर जो पेपर लगाया था उसको इस तरीके से हटा लेंगे। ये देखिए पेपर हमने अच्छे से नीचे से हटा हटा लिया है और बाकी का हम बाद में यहाँ पर हटा लेंगे। अब हमें क्या करना है, देखिए मैं मोती यहाँ पर बीच में जो ये ट्रायंगल है उनका जो कॉर्न सेंटर जो है इनका, उस पर ये देखिए डार्क पिंक कलर के यहाँ पर मोती अटैच करूँगी। तो हाथ की सुई से मोती अटैच कर लेंगे हम यहाँ पर। और देखिए मैंने अटैच कर लिए, सिंपल तरीका है इनको अटैच करने का, इसलिए मैंने शेयर नहीं किया। इस तरीके से देखिए कितना सुंदर ये हमारा डिजाइन लग रहा है। और अब नीचे हम एक जो पट्टी लगाएंगे, देखिए इसकी बॉर्डर था ब्लाउज में, तो इसकी पट्टी हमने पहले से रेडी की हुई है। ब्लाउज में जो फैब्रिक में ही साथ पट्टी आई थी, अगर आपकी इस तरह की पट्टी नहीं आती है तो आप अलग से भी जो फैब्रिक है प्लेन उसकी पट्टी बनाकर लगा सकते हैं, उसमें लेस वगैरह अटैच करके।
अब इसको इस तरीके से पलटेंगे और इस पर किनारे वाली सिलाई लगा देंगे। अगर एक्स्ट्रा छोटा बड़ा फैब्रिक है तो पहले उसको नीचे की साइड से कट कर लेंगे। ये देखिए, और अब हम इसको अच्छे से पलटेंगे और इसकी जो किनारे किनारे पर सिलाई लगाएंगे तो जो पट्टी का झुकाव है वो सामने की साइड अच्छे से रहेगा, पट्टी बिल्कुल भी नहीं ऊपर की साइड पलटेगी। और फिर अच्छे से इसके ऊपर प्रेस लगा देंगे, जिससे अच्छे से पट्टी बिल्कुल फिनिशिंग के साथ हमारी यहाँ पर बैठ जाएगी। देखिए पट्टी हमने यहाँ पर अटैच कर लिया। पोटली button जो तैयार किए हुए थे उनको हम यहाँ पर अटैच करेंगे। तो पोटली button मैं ज़्यादा ये देखिए बीच सेंटर सेंटर में यहाँ पर अटैच करूँगी कि बाजू का जो बॉट राउंड है उसमें हमारा ऊपर ऊपर की साइड दिखे। ये देखिए, तो मैं आठ पोटली button यहाँ पर एक एक इंच की दूरी पर अटैच करूँगी। उंगली से button को अच्छे से प्रेस करके अंदर की साइड इसका दबाव रखें ताकि जो हमने बांधा हुआ धागा इसमें दिखे ना। इस बात का आपको खास ध्यान रखना है। पोटली button में वो धागा बंधा हुआ अगर दिखता है तो वो सारी डिजाइन हमारी ख़राब हो जाती है, इसलिए ये देखिए उंगली से उसको अच्छे से प्रेस करके रखें और आराम आराम से पोटली button अटैच करें। आप अपने अकॉर्डिंग पोटली button बना सकते हैं, छोटे बड़े। मैंने यहाँ पर थोड़े से मीडियम साइज से भी थोड़े बड़े बनाए ताकि जो डिज़ाइन हमारी वो थोड़ी उभर के आए और अच्छे से दिखे। और उसके ऊपर डोरी भी और लेप की हुई है, जो सिंपल डोरी बना के और पोटली button पर लगाते हैं। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर ये डिज़ाइन बनाई है। ये देखिए सारे button हम इसी तरीके से अटैच कर लेंगे। इस ब्लाउज़ की मैंने बैक नेक पोटली button का वीडियो भी शेयर किया है। अगर आप चाहें तो किस तरीके से पोटली button हम बनाते हैं वो मैंने अच्छे से बताया, उसमें किस तरीके से अटैच करना है, क्या-क्या हमें अटैच करते हुए ध्यान रखना है पोटली button का, तो उसमें मैंने अच्छे से शेयर किया है। आप सीखना चाहते हैं तो मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। एक्स्ट्रा फैब्रिक को इस तरीके से कट कर देंगे, देखिए नीचे से।
ये देखिए कितनी सुंदर डिजाइन बनकर हमारे यहाँ पर तैयार हो गई है। आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट ज़रूर करें और ज़रूर बताइए कि कैसा लगा है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं आपसे एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी नई डिजाइन के साथ। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।